भाई मुझे पता है आप लोग भी इस वीडियो के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो गए, क्योंकि मैं भी पर्सनली बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीट बताने वाला हूँ टाइटल फाइंड करने से लेकर टैग्स फाइंड करने से लेकर डिस्क्रिप्शन राइट, थंबनेल डिजाइनिंग और कंप्लीट गिग प्रोसेस बताने वाला हूँ, जिसमें हम थंबनेल डिजाइन भी करेंगे। मैं आप लोगों को टाइटल भी फाइंड करके बताऊंगा कि आपने टाइटल किस तरह फाइंड करना है, डिस्क्रिप्शन किस तरह लिखनी है, मैं अपनी डिस्क्रिप्शन किस तरह लिख रहा हूँ। और जी हाँ, गुड न्यूज़ ये है कि कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ, तो वीडियो एंड तक देखिएगा। मुझे यकीन है कि वीडियो के एंड तक आप लोगों की जितनी भी क्यूरीज हैं वो सारी क्लियर होने वाली है। तो वीडियो शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है Zorain और आप देख रहे हैं Zoraintech। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि आप अपनी गिग किस तरह क्रिएट करोगे, थंबनेल, टाइटल, डिस्क्रिप्शन, टैग्स और किस तरह आप लोगों ने कीवर्ड फाइंड करना है। ये भी बहुत यूनिक मेथड मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। कौन सी एक्सटेंशंस मैं यूज़ करता हूँ जिससे मैं अपने कीवर्ड्स वगैरह फाइंड करता हूँ और मैं किस तरह अपना टाइटल बनाता हूँ और किस तरह हर चीज़ को मैं प्रॉपर वे में रखता हूँ जिससे मेरी गिग जो है वो रैंक होना स्टार्ट हो जाती है, इंप्रेशंस भी आना स्टार्ट हो जाते हैं और क्लिक्स भी आना स्टार्ट हो जाते हैं। तो वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। स्क्रीन की तरफ चलते हैं। अच्छा, गिग क्रिएशन के लिए पहले तो मुझे किसी एक गिग को यहाँ से डिलीट करना होगा, तो मैं आप लोगों के लिए यहाँ से किसी एक गिग को डिलीट कर लेता हूँ। ये वाली गिग है जो मेरी अच्छी परफॉर्म नहीं कर रही, मैं इस गिग को यहाँ से डिलीट कर दूंगा। तो पहले तो आप लोग देखें मेरी जो निश है वो T shirt designing, logo designing, मतलब कि ग्राफिक डिजाइनिंग से रिलेटेड है। अब मेरे पास सारी जो है वो गिग्स अवेलेबल है, लेकिन यहाँ पर अगर आप देखें graffiti lettering, outdoor T shirt और इस तरह की सारे टी शर्ट मौजूद है, लेकिन जो टाइपोग्राफी की वो जस्ट एक गिग मौजूद है। तो मैं यहाँ से क्रिएट अ गिग में टाइपोग्राफी से रिलेटेड गिग बनाने वाला हूँ। उसके लिए मुझे कीवर्ड रिसर्च करनी होगी पहले तो, क्योंकि मुझे टाइटल में कीवर्ड रखना है। टाइटल में कीवर्ड रिसर्च के लिए मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ टाइपोग्राफी। अब टाइपोग्राफी पे पहले मैं देखूंगा मेरे पास कंपटीशन कितना आ रहा है, क्योंकि मेरा मेन कीवर्ड जो है वो है टाइपोग्राफी। टाइपोग्राफी पे देखें टेन थाउजेंड का कंपटीशन है और यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा गिग्स रैंक हो रही है। अब मैं यहाँ पर फिल्टर लगाऊंगा बेस्ट सेलिंग का, तो मेरे पास वो गिग्स आ जाएंगे जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। तो यहाँ पर मेरे पास वो गिग्स आ गई हैं जो अब अच्छा परफॉर्म कर रही हैं और मैं इनके थंबनेल वगैरह इन सब का आइडियाज़ ले लूँगा। तो पहले तो मैं देख लेता हूँ इन्होंने क्या टाइटल यूज़ किए हुए हैं। तो देखें cool typographic T shirt design, eye catching typography, custom typography, custom typography, मतलब ये दो चीज़ें जो हैं वो सेम मिल गई हैं मुझे, और मिनिमल टाइपोग्राफी। तो मैं ज़रा वन बाय वन कंपटीशन देख लेता हूँ कितना आ रहा है। और मेरी एक्सटेंशन है फाइवर मेट, जो कि मैंने आप लोगों को बताई थी कि आप लोगों ने किस तरह इसमें ऐड करनी है इस एक्सटेंशन को। वीडियो आप लोग देख लें अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखी। तो यहाँ पर देखें काफ़ी ज़्यादा कीवर्ड्स मुझे पहले तो वन बाय वन सर्च करना पड़ रहे थे क्या यूज़ हो रहा है सबसे ज़्यादा, लेकिन इस एक्सटेंशन ने क्या किया, मेरा काम आसान कर दिया और यहाँ पर सारे वो कीवर्ड दे दिए जो काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो रहे हैं। अब देखें टाइपोग्राफिक टी शर्ट, मैं इस कीवर्ड को ले लेता हूँ और इस पर ज़रा मैं कंपटीशन देखूंगा। अगर मुझे अभी भी अगर सही कॉम्पिटिशन नहीं मिलता फिर मैं जो है वो उसका दूसरा वे फाइंड करूंगा जिससे मुझे जो है वो लेस देन फाइव थाउजेंड या लेस देन टेन थाउजेंड कंपटीशन मिले। यहाँ देखें टाइपोग्राफिक टी शर्ट पर मुझे सिर्फ सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड फिफ्टी का कंपटीशन मिल चुका है, मतलब कि ये जो मेरा कीवर्ड है ना ये तो कंफर्म हो गया। अब इसके साथ मैं हेल्पिंग कीवर्ड यूज करूंगा, वो मैं आप लोगों को बताता हूँ कि आपने टाइटल किस तरह बनाना है। ये कीवर्ड मेरा कंफर्म हो गया क्योंकि यहाँ पर जो है वो कंपटीशन है ही नहीं, कंपटीशन नहीं है, लेकिन उसके साथ साथ यहाँ पर ऑर्डर भी मिल रहे हैं हंड्रेड, वन नाइन्टी, थर्टी टू, मतलब कि ये कीवर्ड मेरे लिए परफेक्ट वर्क करेगा। तो मैं अपनी गिग में जाता हूँ, पहले तो मैं लिखूंगा I will do टाइपोग्राफी टी शर्ट डिज़ाइन और और अब मैं देखता हूँ कि और मैं कौन सा वर्ड यूज़ कर सकता हूँ। अब ये लिखा हुआ है अमेजिंग और वेल, मैं यहीं पर सर्च कर लेता हूँ तो ये देखिए business logo, graphic design, graphic design, hand drawn logo, hand drawn logo, और दो चीज़ें मैं एक साथ यूज़ नहीं कर सकता। जैसे यहाँ पर मैंने लिखा टाइपोग्राफी टी शर्ट, फिर मैं यहाँ लिख दूँ टी शर्ट टाइपोग्राफी, तो इस तरह मैं कुछ भी नहीं कर सकता। लेकिन हाँ ये कर सकता हूँ ऑसम, ऑसम वर्ड को मैं यूज़ कर सकता हूँ। यहाँ पर मैं लिखूंगा ऑसम टाइपोग्राफी लोगो डिज़ाइन। अब देखिए मेरे ये जो दो कीवर्ड है ना, ये टारगेट तो हो चुके हैं, मैंने कर तो लिए, लेकिन अब देखते हैं ये सेव होती है नहीं। पहले प्रोसेस में कंप्लीट कर लेता हूँ, अगर नहीं सेव हुई तो हम यहाँ से इस टाइपोग्राफी को रिमूव कर देंगे। मेरे सेलेक्ट हो गया टी शर्ट, तो मैं यहाँ से इसको भी टी शर्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब है टैग्स की बारी, तो टैग्स फाइंड करने के लिए मैं इस एक्सटेंशन को नहीं यूज़ करूँगा, बल्कि मैं इस एक्सटेंशन को यहाँ से क्लोज कर दूंगा, क्योंकि मैं आप लोगों को एक चीज़ बताने वाला हूँ। यहाँ से मैं इस एक्सटेंशन को जो है वो क्लोज कर लेता हूँ। मैं यहाँ से यूज़ करूँगा इस एक्सटेंशन को, जो कि मैंने आप लोगों को इससे पिछली वीडियो में बताई थी, फाइवर क्विक व्यू। ये ऑफ है, मैंने इसको यहाँ से ऑन कर लिया। Typography T shirt design search कर लेता हूँ, और अब मेरी ये एक्सटेंशन नहीं बल्कि मेरी ये वाली एक्सटेंशन जो है वो वर्क कर रही है, फाइवर क्विक व्यू। अब इस पर जो कीवर्ड आएंगे, क्योंकि मेरी जो मेन कीवर्ड था वो यही था, typography T shirt, typography T shirt design. अगर आप यहाँ पर देखें तो मैंने यही लिखा हुआ है, typography T shirt design, typography logo, typography, मतलब कि इस तरह का ही मेरा कीवर्ड है। तो मैं इसको देख लेता हूँ अब यहाँ से, और फाइवर क्विक व्यू मेरी वर्क कर रही है। तो ये देखिए फाइवर क्विक व्यू ने मुझे जो है वो कीवर्ड्स निकाल के दे दिए हैं, जो कि टैग्स में, जो कि डिस्क्रिप्शन में सबसे ज़्यादा यूज हो रहे हैं। तो मैं यहाँ पर ये typography T shirt design, T shirt, typography T shirt, तो मैं इन कीवर्ड्स को ले लेता हूँ। पहला मेरा कीवर्ड है टाइपोग्राफी, जो कि 31 टाइम्स यूज हो रहा है, तो मैं इस टैग को ले लेता हूँ। फिर लूंगा टी शर्ट डिजाइन। तो जरा आप देखें कॉम्बिनेशन इस एक्सटेंशन ने कितना अच्छा बना दिया, टाइपोग्राफी टी शर्ट डिजाइन, जो मेरा मेन टारगेट कीवर्ड था वो इसने बता दिया। अब मैं यहाँ से इस टी शर्ट डिजाइन को ले लेता हूँ। इस, इसमें फर्क ये है कि इसमें स्पेस है और इसमें स्पेस नहीं है, रैंकिंग में आसानी मिल सकती है मुझे। फिर मैं यहाँ पे टाइपोग्राफी जस्ट टी शर्ट ले लूंगा, एक मैं ले लेता हूँ कस्टम टी शर्ट और एक मैं ले लेता हूँ जस्ट टी शर्ट। तो ये मेरे जो है 5 कीवर्ड्स हो चुके हैं और मैं इसको सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करूंगा तो यस ये सेव हो भी चुका है। मैं समझ रहा था सेव नहीं होगा, तो ये तो मैजिक हो गया और रैंकिंग को मुझे काफी ज्यादा आसानी मिल सकती है। पैकेजेस डिफाइन करूंगा तो यहाँ पे मैं बेसिक पैकेज में ब्लैक एंड व्हाइट टाइपोग्राफी देना चाहता हूँ, यहाँ पे मैं कलरफुल देना चाहता हूँ, यहाँ पर मैं प्रीमियम कलरफुल देना चाहता हूँ। अब यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में भी मुझे देखें, मैंने यहाँ पर भी टाइपोग्राफी, टाइपोग्राफी, टाइपोग्राफी तीनों पैकेजेस में डिफाइन किया है। अब मैं यहाँ पर भी इसी तरह डिफाइन करूंगा, लेकिन स्टैंडर्ड पैकेज को मैं थोड़ा सा चेंज करूंगा। मैं यहाँ पर लिखूंगा विद 2 2 3 वर्ड्स और इस पैकेज में लिखूंगा 4 2 6 वर्ड्स। अब मेरे ये प्रॉपर पैकेजेस डिफाइन हो गए। आप लोगों ने सेंस बनाना है, बायर को लगे अगर मैं बेसिक सिलेक्ट करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, स्टैंडर्ड सिलेक्ट करूंगा तो क्या मिलेगा और प्रीमियम में मुझे क्या मिलेगा। आप लोगों ने डिफाइन करना है बायर को। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर आपने कुछ भी लिख दिया और बस जाने दिया, ऐसा कुछ भी नहीं करना। डिलीवरी टाइम में इसका भी 1 डे, इसका भी 1 डे और इसका मैं 2 डेज कर लेता हूँ। रिविजन्स में यहाँ पर अनलिमिटेड कर लूंगा और अनलिमिटेड ही आप लोग रखिएगा, इसमें ही आप लोगों का फायदा है। डिजाइन कंसेप्ट को मैं यहाँ पर फिलहाल सिलेक्ट नहीं करता, तो मैं पहले बेसिक पैकेज में हाई रेजोल्यूशन दूंगा बस, लेकिन सेकंड में मैं हाई रेजोल्यूशन भी दूंगा। और यहाँ पर अगर मैं देना चाहूँ तो मैं यहाँ पर सोर्स फाइल भी दे दूंगा, इनहेंस डिटेलिंग भी दे दूंगा, और मतलब कि आप लोगों ने इसमें कुछ अच्छा सा डिफाइन करना है कि लगे बायर को कि मैं एक्स्ट्रा पे कर रहा हूँ तो मुझे उसमें क्या मिलेगा। बेसिक पैकेज फाइव डॉलर ही रखूंगा, आप भी फाइव ही रखिएगा। स्टैंडर्ड टेन हो गया और ये मैं रख लूंगा फिफ्टीन, एक सेंस बन गया। अब अगर आप यहाँ पर देखें तो मैंने डबल साइड का ऑप्शन सिलेक्ट नहीं किया। ये क्यों नहीं किया ये मैं आप लोगों को बताता हूँ। पहले तो ये एक्स्ट्रा फास्ट डिलीवरी को आपने जैसे कि प्रीमियम पैकेज में यहाँ से वन डे कर लूंगा और इसको मैं टेन कर लेता हूँ कि मतलब अगर बायर दो दिन के बजाय एक दिन में डिजाइन चाहता है तो मैं उसके टेन डॉलर एक्स्ट्रा चार्ज करूंगा। एडिशनल रिविजन्स को आप खत्म कर देंगे क्योंकि आपने ऑलरेडी अनलिमिटेड दिए हैं, लेकिन एडिशनल डिजाइन कॉन्सेप्ट को आप यहाँ से फाइव डॉलर और वन डे कर सकते हैं, लेकिन डबल साइड यहाँ पर टिक है तो डबल साइड के आप चार्ज करेंगे टेन डॉलर और इसका भी आप एक दिन लेंगे। सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपकी गिग आगे नेक्स्ट स्टेप पर चली जाएगी। अब आ जाती है डिस्क्रिप्शन की बारी, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है आप लोगों को रैंकिंग दिलवाने के लिए। इसी में आप लोगों के कीवर्ड्स वगैरह यूज होते हैं। अब इसके लिए मैं यहाँ जाता हूँ और इस पूरे टाइटल को मैं कॉपी कर लेता हूँ और फिर मैं आ जाता हूँ बार्ड ए आई सॉफ्टवेयर पर, इसमें ये मुझे जनरेट करके देगा डिस्क्रिप्शन। तो मैं यहाँ पर अपना टाइटल कॉपी करता हूँ और लिखता हूँ राइट फाइवर गिग डिस्क्रिप्शन। ओ भाई साहब, क्या बेहतरीन डिस्क्रिप्शन इसने मुझे राइट करके दिए। ग्राफिक डिजाइनर का कीवर्ड भी यूज़ कर लिया, टाइपोग्राफी का कीवर्ड भी यूज़ कर लिया, typography T shirts, logo, eye catching, memorable, सारे कीवर्ड इसने मुझे, ये देखें कस्टम टाइपोग्राफी, ऑसम टाइपोग्राफी, सारे कीवर्ड इसने मुझे टारगेट करके दे दिए। जस्ट यहाँ से मैं इसको कॉपी करूँगा और यहाँ तक कॉपी करके मैं इसको कर लूँगा यहाँ पर पेस्ट। तो ये थोड़ा नहीं आ रहा, लिमिट पूरी हो गई है, कोई मसला नहीं है। मैं यहाँ से इसको कॉपी करता हूँ, पहले मैं इतनी कॉपी करूँगा डिस्क्रिप्शन और इसको आपने थोड़ी सी एडिटिंग करके सेट कर लेना है कि एक सही एक्सपीरियंस जाए बायर के पास। ये होने के बाद if you are looking for a typography T shirt design, the designer for you, ये लाइन बहुत ज़्यादा अच्छी है। मैं यहाँ से इसको भी ले लेता हूँ और इसको भी मैं यहाँ कॉपी कर लूँगा। अब थैंक्स वाले सेक्शन पे आ जाते हैं क्योंकि ये चीज़ें जो हैं वो मेरे ख्याल में नहीं आएंगी। चलें मैं पहले कॉपी करके देख लेता हूँ, अगर आती हैं तो वेल एंड गुड, नहीं तो हम इसको डिलीट कर देंगे। 813 करेक्टर हो चुके हैं, 1200 की लिमिट है। ओके, ये भी आ गया। तो अब मैं यहाँ से इसको ले लेता हूँ गारंटी को, इसको मैं यहाँ से पेस्ट कर दूंगा और अभी भी मेरे पास थोड़े से करेक्टर बचे हैं तो मैं इसको ले लेता हूँ, order your typography T shirt design today. मुझे लगता है इसमें इशू आएगा, अभी देखते हैं क्या इशू आता है। अब मैंने इसको सेव कर लिया और यहाँ से मैं इसको सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ। तो यस, इस पर अभी देखें इशू आया। मैंने आपको कहा था कि डिज़ाइन एंड टाइपोग्राफी काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो चुका है, तो आपने घबराना नहीं है। इसको रिमूव करने के लिए कंट्रोल एफ दबाएंगे, फाइंड का सेक्शन खुल जाएगा। क्या वर्ड हमारे पास है, डिज़ाइन। तो पहले मैं डिज़ाइन सर्च कर लूँगा। 11 टाइम्स डिज़ाइन यूज़ हो रहा है तो कोई इशू नहीं है, मैं इसको यहाँ से रिमूव कर दूंगा। कहाँ से रिमूव करना है ये मैं रिमूव कर सकता हूँ, जैसे लिखा हुआ है एक्सपीरियंस टाइपोग्राफी, तो मैं यहाँ पर एक्सपर्ट लिख दूंगा। अब जो है 10 हो चुके हैं। अब मैं यहाँ पर जो है वो टाइपोग्राफी सर्च कर लूँगा। टाइपोग्राफी 7 टाइम्स यूज़ हो रहा है तो इसको भी मैं यहाँ से रिमूव करने की कोशिश करूँगा, जैसे कि कस्टम टाइपोग्राफी टी shirts typography logo, यहाँ से मैं इसको रिमूव कर लूँगा क्योंकि ये ऊपर यूज़ हो रहा होगा कहीं ना कहीं। We are looking for a typography T shirt design, T shirts लिख लूँगा। अब मैं अगर सेव करके देखता हूँ तो मे बी ये कंटिन्यू हो जाए। अब ये भी इशू है डिज़ाइन एंड टाइपोग्राफी में, तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ एक्सपीरियंस पर्सन। ये मैंने दो और रिमूव कर दिए और टाइपोग्राफी टी शर्ट, तो इसको भी मैं अब कंटिन्यू करके देखता हूँ। तो अब जो है ये मेरा कंटिन्यू ही नहीं हो रहा, तो इसका एक सोल्यूशन है, आपने यहाँ से सिलेक्ट ऑल करना है, कंट्रोल ए प्रेस करके कंट्रोल सी करना है, फिर आप इसको रिफ्रेश करेंगे क्योंकि वरना ये आपका लैग हो जाएगा। डिस्क्रिप्शन में इसको करेंगे तो अब मैं कंटिन्यू करके देखता हूँ तो अभी भी जो है टाइपोग्राफी वाला इशू सॉल्व हो गया। अब जस्ट रह गया डिज़ाइन का टर्म्स। तो डिज़ाइन लेने के लिए मैं यहाँ से एक डिज़ाइन सर्च करता हूँ, कंट्रोल एफ करके डिज़ाइन, तो ये टेन टाइम्स यूज़ हो रहा है, तो मैं कहीं से इसको रिमूव कर लेता हूँ, ये वाला ही मैं लाइन ही रिमूव कर लेता हूँ। अब करके देखते हैं तो जी हाँ, अब बिल्कुल सेव हो चुका है। अब आ जाती है रिक्वायरमेंट्स की बारी। तो रिक्वायरमेंट्स में जो है वो ऐड न्यू क्वेश्चन पर क्लिक करना है, रिक्वायर्ड पे आपने टिक हटा देना है या फिर आप इसको लगा भी रहने दें तो इसके बगैर बायर ऑर्डर प्लेस नहीं कर पाएगा जब तक वो रिक्वायरमेंट फिल नहीं कर देता। तो इसलिए मैं इस टिक को हटा देता हूँ कि बायर से अगर मेरी प्राइवेट चैट भी हो जाए तो भी जो है वो ऑर्डर ईजिली प्लेस कर सके। तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ ऐड पर क्लिक करूँगा, सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करूँगा और ये इजीली सेव हो जाएगा। अब आता है मेन करेक्टर जो कि है मेरा थंबनेल डिज़ाइन। थंबनेल डिज़ाइन करने के लिए मैं जाता हूँ कैनवा में। अब मुझे कुछ इमेजेस चाहिए थंबनेल को डिज़ाइन करने के लिए। पहले मुझे देखना होगा कि और लोगों ने थंबनेल किस तरह बनाए हुए हैं। तो अब यहाँ पर अगर आप देखें तो इस तरह के कुछ थंबनेल बन रहे हैं जिसमें टी शर्ट्स यूज़ हो रही हैं। और ये अब पहले तो चीज़ जो मुझे देखनी है वो ये है कि मुझे कौन सा कलर सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है। तो यहाँ पर जो येलो कलर है इसने मुझे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट किया है, तो मैं अपने थंबनेल में इस येलो कलर को लाजमी ऐड करूँगा। फिर मुझे कुछ टी शर्ट चाहिए, इन्होंने तीन यूज़ किए, मैं एक यूज़ करूँगा। और मुझे जो ब्लैक कलर है इस तरह का वो भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है, तो मैं इन तीनों दोनों तीनों चीज़ों का कम्बिनेशन करूँगा। तो उसको कैसे करना है मैं आप लोगों को बताता हूँ। पहले मैं चला जाता हूँ अपने कैनवा में और मैं पहले डिज़ाइन सर्च कर लेता हूँ। तो ये मैंने कुछ डिज़ाइन किए हुए थे और मुझे इनको ही यूज़ करना है। पहले तो मुझे डिज़ाइन की पीएनजी फाइल बनानी होगी। जैसे कि ये डिज़ाइन है, इस डिज़ाइन को जो है मैं आप लोगों को बताता हूँ ये पीएनजी फाइल में क्यों बना रहा हूँ। यहाँ पर इस डिज़ाइन का मैं यहाँ से एडिट फोटो पर क्लिक करके पहले तो बैकग्राउंड रिमूव कर लूँगा। मेरे पास इसकी प्रीमियम सब्सक्रिप्शन है तो ये आप लोगों को ऑप्शन शायद ना मिले, तो आप लोगों ने जाना है रिमूव बीजी पर, अपलोड इमेज पर क्लिक करके यहाँ से जिस डिज़ाइन का आप बैकग्राउंड रिमूव करना चाहते हैं वो आपने जस्ट यहाँ पर सिलेक्ट करना है और ये कुछ ही सेकंड लेगा और आपका बैकग्राउंड रिमूव कर देगा। ये आपका रिमूव कर दिया इसने बैकग्राउंड। यहाँ से आप डाउनलोड करेंगे और आपकी इमेज ईजिली डाउनलोड हो जाएगी। तो ये आपका प्रॉब्लम सोल्व हो चुका है। अब मेरे पास एक वेबसाइट है प्लेस इट, तो मैंने इसकी जो है वो प्रीमियम सब्सक्रिप्शन ली हुई है इसकी भी, लेकिन कोई मसला नहीं है। आप लोगों ने क्या करना है मैं आप लोगों को बताता हूँ। इस वेबसाइट से पहले होने क्या वाला है ये मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, फिर मैं आप लोगों को बताऊँगा कि आप काम फ्री में किस तरह कर सकते हो। इस वेबसाइट पर जो है वो मोकअप्स लगने वाले हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर इंसर्ट पर क्लिक करता हूँ और मैं आप लोगों को दिखाता हूँ किस तरह के मोकअप की बात कर रहा हूँ। ये डिज़ाइन मैंने बैकग्राउंड रिमूव किया था इसका, तो मैं यहाँ से इस डिज़ाइन को सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से ईजिली इसको मैं लार्ज करूँगा और ये जो है मेरा डिज़ाइन इस शर्ट पर प्लेस हो गया। और ये इस तरह इसमें जो है आप देखें बिल्कुल एक रियलिस्टिक सा लुक आ रहा है, लेकिन इसका बैकग्राउंड जो है वो पर्पल आ रहा है। हमें तो ब्लैक चाहिए या फिर येलो चाहिए तो कोई इशू नहीं है। मैं इसको पहले यहाँ से डाउनलोड कर लेता हूँ। आप उसी रिमूव बीजी को यूज़ कर सकते हो या फिर मैं इसी कैनवा से ही इसका बैकग्राउंड जो है वो ईजिली रिमूव कर लूँगा। इमेज मेरी डाउनलोड हो गई, मैं इसको यहाँ से प्लेस कर लेता हूँ और अब थंबनेल बनाने का जो है वो असल प्रोसेस शुरू हुआ है। तो मैं यहाँ से इस एडिट पिक्चर पर क्लिक करके इसका बैकग्राउंड रिमूव कर लेता हूँ। अब आप देखिएगा क्या अट्रैक्टिव से रिजल्ट्स आप लोगों को मिलने वाले हैं। आप खुद कहेंगे कि यार वाकई बहुत अमेजिंग सा थंबनेल बना। यहाँ से मैं इसको इस तरह रोटेट थोड़ा सा करके और थोड़ा सा लार्ज कर लूँगा इसको और इस टी शर्ट को मैं यहाँ पर प्लेस कर दूँगा और इसका जो ये वाला बैकग्राउंड है इसको मैं ब्लैक कर दूंगा। पूरा ब्लैक हो गया ये। और इस टी शर्ट को मैं थोड़ा और ले जाता हूँ साइड पे। अब एक और चीज़, इस डिज़ाइन को मुझे दोबारा यहाँ पर भी लगाना है, तो मैं उसी अपने डिज़ाइन को लेता हूँ और यहाँ पर इसको लेके आऊँगा और ये डिज़ाइन जो है मेरा यहाँ पर लग गया इस तरह से कुछ। अब इसको मैं जो है सोच रहा हूँ कंट्रोल सी करके एक और इसकी कॉपी ले लूँ और इसको मैं फुल इस तरह लार्ज करके इसको सारी बैकग्राउंड के पीछे ले जाऊँ और यहाँ ट्रांसपेरेंसी पे क्लिक करके इसका मैं थोड़ा सा ट्रांसपेरेंसी उसकी कम कर दूँ ताकि ये जो ब्लैक वाला है ये थोड़ा मुझे वाज़ेह नज़र आ सके। अब ये इस तरह का कुछ बन चुका है, लेकिन मुझे येलो शेड चाहिए था तो वो तो मुझे डिज़ाइन में भी मिल गया, लेकिन मैं चाह रहा हूँ एक थंबनेल में भी मिल जाए। तो उसके लिए मैं यहाँ से इस शेप्स में जाऊँगा और इस राउंड वाले को लेके देखते हैं, अगर अच्छा लगता है तो इसको रख लेंगे, नहीं तो हम इसको डिलीट कर देंगे। मैं यहाँ से इस कॉर्नर पे इसको ले जाता हूँ और ये वाला कलर जो है मैं इसका येलो कर दूँगा। तो अच्छा सा एक लुक आ रहा है, थोड़ा सा टच जो है वो येलो का मुझे मिल गया, जिसकी वजह से क्लाइंट की जो है अट्रैक्शन थोड़ी सी बढ़ जाएगी। ये थंबनेल मेरा बन के रेडी हो चुका है और मैं यहाँ से इस थंबनेल को डाउनलोड कर लेता हूँ। जितनी ज़्यादा थंबनेल पर मेहनत करेंगे क्लाइंट उतना ही ज़्यादा अट्रैक्ट होगा, मेरी बात याद रखिएगा। क्लाइंट उतना ही ज़्यादा अट्रैक्ट होगा और उसको पता चलेगा वाकई जिसने इतनी मेहनत से अपना थंबनेल बनाया वो मेरा डिज़ाइन कितनी मेहनत से बनाएगा, जिसके मैं उसको चार्जेस दूंगा, क्योंकि थंबनेल उसने फ्री में बनाया अपना। तो ये जो है चीज़ काफ़ी क्लाइंट को जो है वो अट्रैक्ट करती है। मेरा एक थंबनेल जो है वो रेडी हो चुका है, तो मैं अपनी गिग में जाता हूँ और यहाँ से थंबनेल को ऐड करने का भी मेथड है वो ये है कि मैं यहाँ से ओवरव्यू में जाऊँगा, इसको मैं सिलेक्ट करूँगा, वापस गैलरी में आके यहाँ से इस पर ब्राउज पर क्लिक करूँगा और ये वाला जो थंबनेल है इसको F2 press करके कंट्रोल we कर दूंगा, पूरा टाइटल कॉपी हो गया और मैं इसको यहाँ से ऐड कर लूँगा। सेकंड थंबनेल भी आप लोगों ने इसी तरह का यूज़ करना है, मैं इसको बाद में ऐड कर लूँगा। मेरी गिग ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है ये पूरा प्रोसेस। अब मैं यहाँ पर इसको सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करूँगा और मेरी गिग का जो है वो कंफर्म हो चुका है हर चीज़, ठीक है। अब यहाँ पर पब्लिश पर क्लिक करूँगा और मेरी गिग का पब्लिश हो चुकी है ईजिली। तो भाई मैंने आज आप लोगों की सारी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी, पूरी गिग बनाना सिखा दी, टाइटल भी बनाना सिखा दिया, डिस्क्रिप्शन राइट करना भी बता दी, कीवर्ड्स किस तरह फाइंड करने हैं, कंपटीशन किस तरह लो करना है और डिस्क्रिप्शन राइट कैसे करनी है, कीवर्ड्स को प्रॉपर किस तरह प्लेस करना है और जो एरर्स आते हैं उनको किस तरह सॉल्व करना है, इमेज किस तरह बनानी है, थंबनेल, हर प्रोसेस मैंने आप लोगों को क्लियर करके बता दिया। अब तो आपकी गिग हंड्रेड परसेंट रैंक होनी चाहिए, क्योंकि इससे ज़्यादा डिटेल वीडियो मैं आप लोगों को प्रोवाइड नहीं कर सकता। मैंने अपने लिए ये गिग बनाई और अब मैं इस गिग को अलग अलग जगह पर प्रमोट करूंगा, जिसकी जिस तरह मैंने आप लोगों को सिखाया हुआ है कि आप अपनी गिग्स को किस तरह प्रमोट कर सकते हो, सारी वीडियोस देख लेना, ऑर्डर लेने से आप लोगों को कोई भी नहीं रोक सकता। उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो कंप्लीट पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन लाजमी प्रेस कर दिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।